तो साल था 2012 जब क्रिकेट इस्ट्री के सबसे वड़े लेचिन सचिन टेंडूल करने 100-100 का रेकॉर्ड बना लिया था जिस बैलेंस के साथ उन्होंने टेस्ट में 49 और ओडियाई में 51 सेंच्यूरीस लगाई वो बेहदी काबील्य तारीफ है अपने 24 साल तक क्रिकेट को डॉमिनेट करने के बाद जब उनसे पूछा गया कि उनका रेकॉर्ड अब कौन तोड़ेगा तो उन्होंने इंडिया के दो मॉडरन डे लेजेंस रोहित चर्मा और विराट कोहली का नाम लिया और हुआ भी बिलकुल वैसे ही वाइट बॉल में तो उसके अगले साल ही रोहित ने अपना पहला 200 बनाया और 2014 में 264 बनाकर क्रिकेट हिस्ट्रिक का हाईएस इंडिविज़ल स्कोर बना दिया रोहित के साथ साथ विराट को ली भी सचिन के रेकॉर्ड के पीछे पड़े गए थे जिस तीजी से वो ओडियाई में सेंचूरिस लगा रहे थे सबको यह यकीन था कि सचिन के 49 सेंचूरिस का रेकॉर्ड तो तोड़ ही देंगे और अल्टिमेट ली 2030 के ओडियाई वोल्ड कप सेमी फाइनल में सचिन के होम ग्राउट मुंबई में सचिन के ही सामने विराट कोली ने उनका रेकॉर्ड तोड़ दिया और ओडियाई में 50 सेंचूरिस बनाने वाले पहले बैट्समन बन गए वाइट बॉल में तो विराट औरो इतने सचिन की बात को सही साबित कर दिया पर टेस्ट क्रिकेट में बात कुछ और ही थी टेस्ट में विराट कोली 2019 तक तो काफी शांदार परफॉंग कर रहे थे जहाँ फैब 4 में भी टेस्ट सेंचूरिस में वो 27 सेंचूरिस बना कर लीड कर रहे थे स्टीव स्मिट भी 26 सेंचूरिस के साथ उनके बिलकुल 7 खड़े थे केन विलियम सन भी 30 सेंचूरिस बना चुके थे ऐसा लग रहा था कि अगले कुछ सालों में विराट टेस्ट क्रिकेट में भी सचेन के रेकॉर्ड तोड़ ही देंगे लेकिन फिर एक ऐसे बंदे की पीक आई जिसने पूरे क्रिकेट इंडस्ट्री को शौक करके रख दिया एक समय था जब लोग इने पैप 4 के लायक भी नहीं मानते थे जैनवारी 2021 तक इनके सिर्फ 17 सेंचूरीस थी लेकिन फिर श्रीलंका में 200 चन्ने के उस टफ पिछ पे 200, इंगलाइन में 200 और ऐसे ही सेंचूरीस की लाइन लगा दी थी जोर उटने और देखते ही देखते आज वो 34 सेंचूरीस तक आ गए है जहां पिछले 3 सालों में विराट ने सिर्फ 2, समिथ ने सिर्फ 6 और विलियम सेंचूरीस लगाई है वहीं जोर उटने 17 सेंचूरीस लगा दी है अगर हम 50 की बात करें तो फैब 4 में जोर उट बाकी सबसे काफी आगे जा चुके है एक टाइम था जहां इन्हें लोग फैब 4 का हिस्सा भी नहीं मानते थे और आज इन्हें सब फैब 4 के बेश टेस्ट बैट्समन मानते है जो रूट ने अपने बैटिंग से ही अपने सारे क्रेटिक्स को चुप करके रख दिया 2022 में लोगों ने रूट को काफ़ी क्रेटिसाइस किया था कॉंट्रो वर्सीस और अपने खराब फोर्म के चलते उनसे टेस्ट की कैप्टन सी भी छीन नी गई उन्हें एक फेल्ड कैप्टन की नजरों से देखने लग गए पर उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी अपने रंस बनाने की भूग को कभी कम नहीं होने दिया और बस रंस बनाते गए पैसबॉल के आने के बाद भी रूट के परफॉर्मंस पर कोई असर नहीं आया उन्होंने नए शॉट्स खेलना भी शुरू कर दिया अटैकिंग अंदास में बैटिंग भी करी और टीम के जवरत के हिसाब से अपने गेम को अड़ाप्ट कर लिया ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि रूट इंगलाइंड की टीम के लिए काफ़ी डिपेंडेबल बैट्समेन है हाली में रूट ने इंगलाइंड की ग्रेटेश टेस्ट प्लेयर एलेश्टर कुक के हाइश टेस्ट सेंचूरिस का रेकॉर्ड भी तोड़ दिया और अब बस साइनेटली गौड ओफ क्रिकेट सचन टिंडूल करके रेकॉर्ड तोड़ने को निकल चुके है पर सब के मन में बस यही सवाल है कि क्या रूट सचन का रेकॉर्ड तोड़ पाएंगे जी हाँ बिलकुल सही सुना अपने यही बाते चल रही है पूरे क्रिकेट इंड़स्ट्री में जहाँ फैन्स और सारे एक्सपर्ट को भी यह लगने लगा है कि जो रूट सचन टिंडूल करका रेकॉर्ड तोड़ सकते फिलाल रूट जिस तरह की फॉर्म में खेल रहे है ना ही वो स्विंग कंडिशन्स में फेल हो रहे है और ना ही स्पिन के खिलाफ अपना विकेट गवा रहे है हाली में श्रीलंका के खिलाब सेकेंड टेस्ट में रूट ने दोनों ही इनिंग्स में अपनी सेंचुरी लगा दी चलो अब एक बार के लिए हम सचिन और रूट के स्टैट्स को भी कंपैर करते हैं टेस्ट क्रिकेट में सचिन ने 200 मैचेस और 329 इनिंग्स में 53 के एवरेच से 15,921 रन्स बनाई जिसमें 51 हंड्स और 68 फिफ्टीज भी शामिल है अब अगर हम देखें तो रूट अभी 33 साल के है मतलब उनमें अभी भी 4 साल की क्रिकेट तो बाकी ही है इन 4 सालों में 4 फिफ्टीज तो बना ही लेंगे सेंचूरीस का रेकॉर्ड तोड़ना थोड़ा मुश्किल जरूर है पर जिस फॉर्म में वो खेल रहे है अगर वो थोड़ा और कंटीनियो रहे तो वो आसान इसे कर सकते हैं रंस के मामले में 3600 रंस बनाना मुश्किल जरूर है पर नामोन की नहीं अगर रूट चाहे तो यह आसान इसे कर सकते हैं लेकिन प्रॉबलम बस यह है कि इंग्लैंड के प्लेयर्स कभी भी रेटार्मेंट ले लेते हैं जैसा हमने एलेश्टर कुक की केस में देखा अगर प्लेश्टर को चाहते तो वो भी सचिन का रेकॉर्ड तोड सकते थे पर उन्होंने रेकॉर्ड की चिंता करें बगयर अचानक से रेटार्मन ले लिया मगर रूट को देखते हुए मुझे लगता है कि वो सचिन का रेकॉर्ड तोड़ने जरूर जाएंगे बले यह आसान पर जिस तरह की फॉर्म में रूट खेल रहे है उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है मेरे इसाब से रूट 2027-28 तक सचिन का रेकॉर्ड जरूर तोड़ेंगे आपको क्या लगता है मुझे कमेंट्स में बता दो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो और ऐसे और वीडियो देखना हो तो इस वीडियो पर क्लिक करदो अगर श्टीव स्मिथ पर वीडियो देखना हो तो इस वीडियो पर क्लिक करदो